नमस्कार, मैं Ravindra Dev, college of fine arts का प्रिंसिपल। Teerthanker Mahaveer University में ये Fine Arts चल रहा है। Fine Arts क्या है आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ। Fine Arts आज युग की, इस युग की एक बहुत बड़ी ज़रूरत बन गई है। अप्लाइड, स्कल्पचर, पेंटिंग। हमारे यहाँ दो स्ट्रीम चल रही हैं, अप्लाइड और पेंटिंग। पेंटिंग में ये जितने भी टीचर्स आर्टिस्ट होते हैं जो आप गैलरी वगैरह में देखते हैं, वो पेंटिंग्स में आते हैं। पोर्ट्रेट हैं, लैंडस्केप हैं, बड़े-बड़े जो आपके आर्टिस्ट के नाम देखते हैं वो पेंटिंग्स करी हैं। लेकिन अप्लाइड, अप्लाइड में जितना भी आप एडवर्टाइजिंग से संबंधित ए टू जेड, चाहे वो टीवी एड हो, चाहे वो आपका मैगजीन एड हो, अखबार में हो, कहीं भी हो, वो Fine Arts का अप्लाइड पार्ट है। कोई भी प्रोडक्ट बिकता है तो पहले एडवर्टाइजिंग से होता है उसका काम। एडवर्टाइजिंग के बगैर कोई भी प्रोडक्ट कितना ही बढ़िया क्यों ना हो, वो नहीं बिक पाता है। इसकी वैल्यू है। बच्चे ये करके आजकल के हमारे यहाँ कई जगह बड़ी-बड़ी कंपनियों में काम कर रहे हैं। पेंटिंग्स करके बच्चे कई कॉलेजेस में चले गए हैं, कोई अपनी वहीं कहीं चले गए हैं। एक बच्चा अभी बॉलीवुड गया है, वो फोटोग्राफी के लिए गया है। बॉलीवुड में तीन जॉब मिलते हैं इस बच्चे को। एक तो होता है आर्ट डायरेक्शन, जो फिल्मों में कोई भी चाहे फिल्म हो या सीरियल हो, उसमें आर्ट डायरेक्टर होता है। उसका रोल होता है कि फिल्मों में क्या बैकग्राउंड है, कैसी ड्रेस बनानी है हीरो को, कैसा करना है, किधर से लाइट लेनी है, ये सब काम होता है आर्ट डायरेक्टर का। दूसरा होता है फोटोग्राफर का, तीसरा होता है स्टेज डिजाइनर का। तो ये तो बॉलीवुड में भी है हमारे। और गवर्नमेंट के हर डिपार्टमेंट में एक आर्टिस्ट ज़रूर होता है। किसी भी, कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट है ही नहीं, चाहे वो आपका आर्मी का हो, चाहे वो क्राइम ब्रांच हो, चाहे वो आपका फैमिली प्लानिंग हो, सब में एक आर्टिस्ट ज़रूर होते हैं, रखे जाते हैं गवर्नमेंट जॉब में। स्कूलों में टीचर होते हैं, डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर्स होते हैं। कैरियर बहुत ब्राइट है इसमें। लोग पहले इसके बारे में अवेयर नहीं थे। अभी एक हमारे यहाँ की बच्ची जामिया Fine Arts कॉलेज में लग गई है। कई एजेंसीज में काम कर रहे हैं, कुछ फ्रीलांसिंग काम कर रहे हैं। कोई भी बच्चा खाली नहीं रहता है इसमें। और ये Teerthanker Mahaveer University की एक देन है कि जो लखनऊ और दिल्ली के बीच में मुरादाबाद में एक कॉलेज खुला है। और ये कॉलेज 2011 में स्टार्ट हुआ था। 2016 में हमने एम एफ ए स्टार्ट किया था। अब 2021 में हमने पी एच डी कर दिया। एक ही छत में बच्चा अपनी पूरा लाइफ का कैरियर बना सकता है। हायर Education बी एफ ए से लेके पी एच डी तक, जो कि कई बहुत बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में नहीं है। ये ये हमारे यहाँ की खासियत है कि पी एच डी भी करेगा यहीं से बच्चा, यहीं से एम एफ ए कर रहा है, बी एफ ए करके जा रहा है। यहाँ पर चांसलर साहब ने हमारे यहाँ जो भी फैसिलिटी देनी थी बच्चे को वो सब दी हैं, वो सुविधाएं दी हैं। इतना बड़ा यूनिवर्सिटी में कैंपस है, बिल्डिंग की अगर हमें लैंडस्केप बनाना है तो किसी भी बिल्डिंग पे लैंडस्केप कर लेते हैं। नेचर स्टडी करनी है तो फ्लावर्स स्टडी जाके कहीं भी बैठ जाइए, वहाँ पे आपको फ्लावर्स मिल जाएंगे, ढाबे मिल जाएंगे, मार्केट मिल जाएगा। ये एक यूनिवर्सिटी में इतना बड़ा कहीं भी मैंने नहीं देखा अभी तक। वो एक छोटी बिल्डिंग होती है, वहाँ पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे हर चीज़ प्रोवाइड कराई है। ये हमारे चांसलर साहब को श्रेय जाता है और यही एक इस कॉलेज की यूनिवर्सिटी की, Teerthanker Mahaveer University की खासियत है। देखिए, अब हम पेंटिंग डिपार्टमेंट में आए हैं, जो कि बच्चे फाइन आर्ट के जो पेंटिंग मैंने आपको जो बताया था कि पेंटिंग और अप्लाइड होता है, ये पेंटिंग है। और इसमें आप देखिए डिफरेंट कलर के, डिफरेंट स्टाइल की, डिफरेंट मीडियम से बच्चों ने जो पोर्ट्रेट, पेंटिंग्स, म्यूरल बनाए हैं, वो आप देख रहे होंगे कितनी कितनी बड़ी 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 पेंटिंग बना रहे हैं, कितना माइंड माइंड न्यूटली छोटा छोटा डिटेलिंग भी निकाल रहे हैं। ये वर्क जो होता है वो देखने लायक होता है। ये बड़े बड़े आर्टिस्ट इसी टाइप का काम करते हैं। ये भी बड़े आर्ट आज छोटे हैं, कल ये आने वाले समय के लिए बहुत बड़े होंगे। इनका काम अभी से बोल रहा है, अभी फाइनल ईयर है इनका। ये वर्क देखने के बाद लगता है कि इनका फ्यूचर कहाँ जाएगा, बहुत ब्राइट लग रहा है, क्योंकि इतना डिटेलिंग काम करना, इतना डीपली काम करना, इतनी स्टडी के साथ काम करना, पेशेंस के साथ काम करना एक एक कलाकार को बहुत ज़रूरी है। जो बच्चे फाइन आर्ट में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो वो एक बार Teerthanker Mahaveer University के Fine Arts कॉलेज में एक बार विजिट अवश्य करें। धन्यवाद।